दादी दादी, आज स्कूल में वीर कुंवर सिंह का कथा सुना। मुझे कुछ भी पता नहीं चला।
तो आज मैं कुंवर सिंह का कथा सुनाऊँगी।
हाँ हाँ, खूब मजा आएगा।
इस निबंध में वीर कुंवर सिंह के जीवन और स्वाधीनता संग्राम में उनकी अहम भूमिका के बारे में लिखा गया है। वीर कुंवर सिंह जगदीशपुर की एक रियासत के जमींदार थे। बचपन से ही पढ़ाई को छोड़कर उन्हें घुड़सवारी, तलवारबाजी और कुश्ती में अधिक मजा आता था। अपने पिता की मृत्यु के बाद कुंवर सिंह ने रियासत की बागडोर अपने हाथों में ले ली। तभी से उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ मुहिम चलाना शुरू किया था। जब हजार आठ सौ सत्तावन का स्वाधीनता संग्राम हुआ तो कुंवर सिंह भी उस लड़ाई में कूद पड़े। कुंवर सिंह ने बिहार और उत्तर प्रदेश के कई राजाओं के साथ गठबंधन तैयार किया ताकि अंग्रेजों को कड़ी टक्कर दे सकें। उन्होंने आजमगढ़ पर विजय प्राप्त की। कुंवर सिंह ने अंत में जगदीशपुर पर कब्जा कर लिया, लेकिन उसके कुछ दिनों बाद ही उनकी मृत्यु हो गई। कुंवर सिंह की बहादुरी के किस्से मशहूर हैं, क्योंकि अपनी अधिकतर लड़ाइयाँ उन्होंने लगभग 80 वर्ष की अवस्था में लड़ी। कुंवर सिंह ने सांप्रदायिक सद्भाव की दिशा में कई महत्वपूर्ण कार्य किए थे। कुंवर सिंह ने जनता की भलाई के लिए कई काम किए थे, जैसे सड़कें बनवाना, जलाशय खुदवाना आदि। एक हजार आठ सौ सत्तावन का विद्रोह इतिहास के पन्नों पर स्वर्णाक्षरों में अंकित है, जिसने अंग्रेजी की जड़ें हिला दी। इसमें भाग लेने वाले प्रमुख सेनानी थे नाना साहेब, तात्या टोपे, बख्त खान, अजीमुल्लाह खान, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्लाह, बहादुर खान और राव तुलाराम। मार्च अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अंग्रेजों के विरुद्ध बगावत करने पर मंगलवार पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध आंदोलन में दिल्ली पर कब्जा कर अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर को भारत का अंतिम शासक घोषित किया गया। दिल्ली के अतिरिक्त कानपुर, लखनऊ, बरेली, बुंदेलखंड और आरा में भी भीषण विद्रोह हुआ। इसी आंदोलन के आधार पर स्वतंत्रता आंदोलन की नींव पड़ी। इसी विद्रोह में वीर कुंवर सिंह का नाम उल्लेखनीय है। इस वयोवृद्ध बूढ़े व्यक्ति ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ बहादुरी के साथ युद्ध किया। 27 जुलाई अठारह को कुंवर सिंह ने आरा पर विजय प्राप्त की तो सिपाहियों ने उन्हें फौजी सलामी दी। आरा क्रांति का महत्वपूर्ण केंद्र बन गया, लेकिन सैनिकों में अनुशासन की कमी, स्थानीय जमींदारों का अंग्रेजों के साथ सहयोग करना एवं आधुनिकतम शस्त्रों की कमी के कारण जगदीशपुर का पतन रोका न जा सका। 13 अगस्त को जगदीशपुर में कुंवर सिंह की सेना अंग्रेजों से परास्त हो गई, लेकिन उन्होंने आत्मबल नहीं तोड़ा, निरंतर तत्पर रहे। सासाराम से मिर्जापुर होते हुए रीवा, कालपी, कानपुर, लखनऊ, आजमगढ़, ग्वालियर, जबलपुर, इलाहाबाद, बनारस व जगदीशपुर ये सब क्षेत्र इनकी वीरता से प्रभावित रहे। 22 मार्च अठारह को इन्होंने आजमगढ़ पर कब्जा कर लिया। इस दौरान एक बार फिर आजमगढ़ पर कब्जा करने से अंग्रेज हार गए। 23 अप्रैल अठारह को स्वाधीनता की पताका फहराते हुए जगदीशपुर पहुंच गए। सामाजिक कार्यों में सहयोग। वीरता के साथ साथ इस सेनानी के हृदय में कोमल भावनाएं भी थीं। उन्होंने अनेक सामाजिक कार्यों में भी योगदान दिया। स्कूलों के लिए जमीन देना, निर्धनों की सहायता करना, मठ निर्माण कार्य करवाना, जलपूर्ति हेतु कुएं खुदवाना, तालाब बनवाना आदि कार्य करने का सौजन्य भी इन्हें प्राप्त हुआ। सहयोगी स्वभाव, सभी के साथ सहयोग भावना से कार्य करते थे। हिंदू मुसलमानों के सभी त्योहार मिलकर मनाते थे। यहाँ तक कि उनकी सेना में इब्राहिम खां और किफायत हुसैन उच्च पदों पर आसीन थे। सामाजिक कार्यों में सहयोग। वीरता के साथ साथ इस सेनानी के हृदय में कोमल भावनाएं भी थीं। उन्होंने अनेक सामाजिक कार्यों में भी योगदान दिया। स्कूलों के लिए जमीन देना, निर्धनों की सहायता करना, मठ निर्माण कार्य करवाना, जलपूर्ति हेतु कुएं खुदवाना, तालाब बनवाना आदि कार्य करने का सौजन्य भी इन्हें प्राप्त हुआ। सहयोगी स्वभाव, सभी के साथ सहयोग भावना से कार्य करते थे। हिंदू मुसलमानों के सभी त्योहार मिलकर मनाते थे। यहाँ तक कि उनकी सेना में इब्राहिम खां और किफायत हुसैन उच्च पदों पर आसीन थे। कुंवर सिंह की अंतिम लीला 23 अप्रैल अठारह को जब कुंवर सिंह ने विजय पताका जगदीशपुर में फहरा तो दी, लेकिन अधिक दिनों तक उन्हें इस आनंद का लाभ उठाने का सौभाग्य प्राप्त न हुआ। इसी दिन विजय उत्सव मनाते हुए लोगों ने यूनियन जैक, अंग्रेजों का झंडा, उतारकर अपना झंडा फहराया, लेकिन इसके तीन दिन बाद 26 अप्रैल अठारह को ये वीर इस संसार से विदा होकर अपनी अमर कहानी सदा के लिए छोड़ गया। उनकी वीरता और शौर्य का वर्णन करते हुए बिहार के प्रसिद्ध कवि मनोरंजन प्रसाद सिंह ने लिखा, चला गया यों कुंवर अमरपुर, साहस से सबरी दलजीत, उसका चित्र देखकर अब भी दुश्मन होते हैं भयभीत। वीर प्रसविनी भूमि धय वह धय वीर वे धयातीत, गाते थे और गावेंगे हम हरदम उसकी जय का गीत। स्वतंत्रता का सैनिक था, आजादी का दीवाना था, सब कहते हैं कुंवर सिंह भी बड़ा वीर मर्दाना था। कैसा लगा कहानी?
अच्छा लगा।